पंजाबी सिंगर और कॉंग्रेस नेता सिद्धू मुसेवाला की हत्या में आठ शूटरों के शामिल होने का संदे है इन सभी की पहचान हो चुकी है एक आरोपी मनप्रित सिंग मन्नु की पंजाब से गिरफतारी हो चुकी है तीन शूटर पंजाब के रहने वाले हैं दो महराष्ट और दो हर्याना के हैं जबकि एक शूटर का तालुकात राजस्तान से है आरोपियों की तलाश में दिल्ली पंजाब हर्याना और राजस्तान में पुलिस की ताबर तोड रेट जारी है पंजाब और दिली पुलिस की परताल में अंताजा जताय जा रहा है कि मुसेवाला हत्या कांड में अलग अलग राज्यों के शूटर्स का जान बूच कर इस्तमाल किया गया था ताकि जाज अजनसिया पूरी तरह से गुमरा हो जाएं और शूटर्स को गिरिफ्तार करने में परिशानी आएं बताते कि सिदु मुसेवाला की हत्या करने वाले शूटर्स में से अभी तक एक भी गिरिफ्तार नहीं हो पाया है पूलिस ने लोरेस विशोई गैंक के फराज चल रहे शार्प शूटर्स को जीरो इन किया तो आट बंदमाशों पर सबसे ज़्यादा संदे हुआ इसलिए पूलिस अब एनी की तलाश में चार राज़ों में छापे मारी करने भी जूट गई इन में तीन शूटर तरन तारन पंजाब के रहने वाले हैं दो पूरे महराष्ट और दो शूटर हड्याना के हैं वहीं एक राजसान का निवासी है दरसल तरन तारन पंजाब के रहने वाले मनपित सिंग मद्नू को उतराखंट से ग्रिफतार किया गया था इस पर लोजिस्टिक सप्लाई करने का और शूटरों का गाड़ी प्रोवेट करने का रोप है इसे पूस्ताच के बाद इन साथ शूटरों की तलाश की जा रही है जगरूप सिंग रूपा तरंतारब पंजाब हर कमल उर्फ रानू भटिंडा पंजाब इन सभी शूटरों का कनेक्शन लोरेस विशोई से बताया जा रहा है और कनेडा में बैठे गोल्डी बरार के निर्देश पर बदमाशों ने हत्याकांड को अंजाम दिया था बदादे कि मुसावाले के शरीरी पर करीब दो दरजन गोलिया चलाई गई थी रिपोर्ट के मताबिक जादा खुन बहने से मुसावाले की मोथ हो गई थी वहीं इसी हत्याकांड में मुसेवाले के आंत्रिक अंगों में भी चोट मिली इसके अलावा सिर्की हड़ी से भी गोली मिली है ये गोलिया इनी हत्यारों ने दागी थी गोर्टलबै की पंजाब के मांसर जिले स्थित जुहार के गाव के नजदिक 29 मई को थार गाड़ी सवार सिद्धू मुसेवाला की गोलियों से भून कर हत्या कर दी गई थी इस हमले की जिम्मेदारी केनेडा में एक बैठे गैंगिस्टर गोल्ड बरार ने फेसबूप कोश्ट के जरिये ली थी गोल्डी बरार तिहाड जेल में बंद खोक्याद गैंगिस्टर लोरेस बिशोई का बहत कर भी माना जाता है इनोंने अपने दोस्त विक्यू मिद्धी खेडा के मोत का बदला लेने इस हत्या कानड को अन्जाम दिया था बता दे कि पिछले साल मिद्धू खेडा की गोली मारकर हत्या कर दी गई थी लोरेस गैंक सिद्दू मुसे वाला पर हत्यारों को पना देने का आरोप लगा रही थी ऐसे वीडियों के लिए वीडियों को लाइक शेर चैनलों को स्बस्क्राइब जरूर करें धन्यावाद